फ्रेंड्स, मकर संक्रांति का त्यौहार है जो आने वाला है और इस त्यौहार पे हम सभी के घरों में जो मिठाइयाँ तो खूब बनती हैं। तो अभी मैं आपके लिए दो इंस्टेंट बनने वाली मिठाइयों की रेसिपी लेकर आई हूँ। ये वाली मिठाई बनाने के लिए ना तो आपको घी की ज़रूरत पड़ेगी, ना ही मावा या चाशनी की। हाँ, बनाना इनको जितना आसान है ना उससे कहीं ज़्यादा ये हेल्दी हैं। तो I hope आपको आज की ये दोनों रेसिपीज़ अच्छी लगेंगी। अच्छी लगी तो इन्हें लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए फिर बिना देर करते हुए इनको बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए हमने सबसे पहले एक कप ले ली है मूंगफली, रोस्टेड मूंगफली हमने इसके लिए लेनी है, भुनी हुई मूंगफली, और इसका छिलका जो उतरा होना चाहिए। हाँ, मूंगफली को हम मिक्सर ग्राइंडर में डालने के बाद इस तरह से पीस लेंगे। आपने इसको हल्का दरदरा सा पीसना है, इस फॉर्म में ये होना चाहिए। अगर आप इसको ज़्यादा चला दोगे ना फिर ये अपना ऑयल रिलीज़ करना शुरू कर देगी, तो आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है, इसको इस तरह से आपने पीस लेना है। इस तरह से इसका टेक्सचर होना चाहिए। अभी हमने इसको एक दूसरे बर्तन में निकाल लिया है और आधा कप हम इसमें डालेंगे नारियल का बुरादा यानी डेसिकेटेड कोकोनट। आप इसकी जगह पे जो गिरी आती है ना, सूखा वाला नारियल, उसको भी कद्दूकस करके डाल सकते हैं। तो अभी हमने नारियल का बुरादा भी इसमें अच्छी तरह से मिला दिया है। आ, इसी के साथ हम इसमें डालेंगे छः चम्मच दूध का पाउडर, जो मिल्क पाउडर आता है वो आप किसी भी ब्रांड का मिल्क पाउडर इसमें यूज़ कर सकते हैं। और ये जो नॉर्मली स्टील का चम्मच हम यूज़ करते हैं ना, उसी से हमने इसका नाप लिया है। और मिल्क पाउडर है जो इसको एक मावा वाला टेक्सचर दे देगा, इसके टेस्ट को और भी ज़्यादा बढ़ा देगा। इसके बाद हम इसमें डालेंगे आधा कप गुड़ पाउडर, जो गुड़ की शक्कर आती है वो जैगरी पाउडर। आप चाहें तो इसमें पिसी हुई चीनी भी डाल सकते हैं, लेकिन जो गुड़ है वो हमें ठंड के मौसम में अंदरूनी गर्माहट देता है। गुड़ खाना है जो ठंड के मौसम के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है, तो इसीलिए मैं इसमें गुड़ का यूज़ कर रही हूँ। इसको भी हम इसमें मिला देंगे। अगर आपको मीठा थोड़ा ज़्यादा खाना पसंद है ना, आप ज़्यादा मीठा चाहते हैं, तो फिर इसमें आप तीन से चार चम्मच गुड़ की शक्कर है जो वो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। तो अभी हमने इसको भी इसमें अच्छी तरह से मिला दिया है और आप चाहें तो इसमें ड्राई फ्रूट्स कट करके वो भी डाल सकते हैं, उनको बारीक कट कर लीजिए और वो भी इसमें मिला सकते हैं। हाँ, इसी के साथ इसमें मैं दो चम्मच डाल रही हूँ भुने हुए तिल, रोस्टेड तिल। आ, तिल भी हमें ठंड से बचा कर रखते हैं, तो अभी हम तिलों को भी इसमें मिला देंगे। और अगर, अगर आप चाहें ना तो तिल इसमें जो चार से पाँच चम्मच तक भी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद बाइंडिंग के लिए मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ दूध, और ये जो हमने दूध लिया है उबला हुआ दूध है ये, और उसके बाद मैंने इसको फ्रिज में रख दिया था, तो ठंडा दूध आपने इसके लिए यूज़ करना और दूध इसमें हमने थोड़ा थोड़ा करके डालना है, जैसे तीन से चार चम्मच डाल दिया, फिर आप उसको अच्छी तरह से मिला दो। उसके बाद आपको जितना लगे उतना दूध इसमें ऐड करना है। अगर आप इसको दूध से नहीं बनाना चाहते फिर आप इसमें जो देसी घी गर्म करके वो भी डाल सकते हैं। तो अभी हमने देखिए थोड़ा थोड़ा करके इसमें दूध डाला और इसको ऐसे हाथों से मसलते हुए अच्छी तरह से इसको इस तरह से देखिए कर लेंगे। आ, हमने इसका एक ऐसे सॉफ्ट डोसा तैयार कर लेना है, ये बिल्कुल हार्ड नहीं होना चाहिए। और ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट सी हमारी मिठाई का ये जो डो है बनकर तैयार हो गया। तो अभी हमने इसको एक प्लेट में निकाल लिया और इस तरह से आपने इसको हाथों में घुमाते हुए इसका रोल बना लेना है। और ये हमने थोड़े से प्लेट में भुने हुए तिल बिछा दिए हैं, तिल डाल दिए और उनके ऊपर हम इस तरह से इसको रोल को घुमाएंगे।
जिससे पूरे तिल है इसके ऊपर ये देखिए लग चुके हैं। अब हमने एक लिया फॉइल पेपर, आप इसकी जगह पे बटर पेपर भी ले सकते हैं और उसमें हम इसको रोल को अच्छी तरह से इस तरह से देखिए कवर कर देंगे। फॉइल पेपर में कवर करने के बाद हमने इसको फ्रिज में सेट होने के लिए 10 मिनट के करीब रख देना। 10 मिनट में ये वाली जो मिठाई है जमकर तैयार हो जाती है। तो ये हमने 10 मिनट के बाद इसको निकाल लिया और ये देखिए मिठाई हमारी बिल्कुल अच्छी तरह से सेट हो चुकी है। अभी हम इसके पीसेस कट कर लेंगे और ये देखिए आपको देखकर ही पता चल रहा होगा बहुत ही अच्छी हमारी ये मिठाई है जो जमकर तैयार हो चुकी है। खाने में बहुत टेस्टी बनती है, तो इसको बनाइएगा ज़रूर। तो इसी तरह से हम बाकी सारे जो पीसेस हैं वो भी कट कर लेंगे। तो ये हमने इसके बाकी सारे पीस भी निकाल लिए और ऊपर मैंने इसके ना थोड़ा थोड़ा सा बारीक कटा हुआ पिस्ता लगा दिया है। आप चाहें तो इसको ड्राई फ्रूट्स को इस तरह से कट करके ना इसमें पहले भी डाल सकते हैं, जब हम मिठाई बना रहे हैं ना तो उसमें भी डाल सकते हैं। और तोड़कर टेक्सचर दिखाती हूँ, ये देखिए बहुत ही दानेदार हमारी ये वाली मिठाई है जो बनकर तैयार हुई है। और इस मिठाई को आप फ्रिज में जो आराम से 10 से 15 दिन के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। आज की ये वाली जो हम मिठाई बनाने वाले हैं ना इंस्टेंट बनने वाली है और इसमें हम घी, मावा या चाशनी का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे। तो चलिए फिर इसको बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमने सबसे पहले एक कप ले लिए हैं फूल मखाना। फूल मखाना जिसे लोटस सीड्स भी बोला जाता है ना, बहुत ही ईजिली आपको मार्केट में मिल जाएंगे। और आधा कप हम इसमें डालेंगे सफ़ेद वाले तिल यानी सेसमे सीड्स। एक कप हमने इसके लिए मखाने और आधा कप इसके लिए तिल ले लेने हैं। अभी हम इनको गैस के लो फ्लेम पे है जो दो से तीन मिनट के लिए रोस्ट कर लेंगे, ऐसे ही ड्राई रोस्ट करेंगे। मखाने और तिल हैं जो दोनों ही सर्दियों के मौसम में खाने सेहत के लिए बहुत अच्छे माने जाते हैं, फाइबर से भरपूर होते हैं, हमें ठंड से बचा कर रखते हैं, हमारी स्किन और बालों के लिए बहुत अच्छे हैं, हड्डियों को मजबूती देते हैं। तो आप जितने भी फ़ायदे कहें उतने ही इनके कम हैं। तो इन दोनों को हमने जो दो से तीन मिनट के लिए ऐसे ही लगातार चलाते हुए रोस्ट कर लिया। और ये देखिए तिल का भी हल्का सा कलर चेंज हो चुका है, दोनों अच्छी तरह से रोस्ट हो गए हैं। तो गैस का फ्लेम हम कर देंगे बंद और इसको एक प्लेट में निकाल कर ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद ही हमने इसको मिक्सर ग्राइंडर में जो पीसना, गर्म में बिल्कुल नहीं पीसना। तो ये देखिए ठंडा होने के बाद हमने इसको पीस लिया और इस तरह से आपने इसको हल्का सा दरदरा सा रखना, बिल्कुल इसका महीन पाउडर नहीं बनाना। जिस तरह का ये वाला टेक्सचर है ना, बस ऐसे आपने इसको रख लेना है। अब हमने कढ़ाई है जो दोबारा से गैस पे रख दिया है और इसमें हम एक कप डालेंगे दूध। आप कोई भी दूध इसके लिए यूज़ कर सकते हैं, मैंने इसके लिए गाय का दूध लिया है। और आधा कप से दो चम्मच कम है ये चीनी। हाँ, मीठा आप चाहें ना तो इसमें आधा कप तक डाल सकते हैं। मीठा आप जैसा भी पसंद करते हैं, इसमें एक से दो चम्मच कम या ज़्यादा किया जा सकता है। और दो चुटकी मैंने इसमें डाल दी है हरी इलायची का पाउडर। आ, ये सब डालने के बाद हम इसको तब तक पकाएंगे जब तक चीनी दूध में अच्छी तरह से घुल नहीं जाती। जैसे ही चीनी दूध में घुल जाएगी ना तो हम इसको दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे और पका लेंगे, जिससे दूध हल्का सा जो गाढ़ा हो जाएगा। बस इससे ज़्यादा नहीं आपने इसको पकाना। जैसे ही चीनी इसमें घुल गई तो हम दो मिनट के लिए इसको और पकाएंगे। तो ये देखिए चीनी है जो दूध में अच्छी तरह से घुल चुकी है और दूध में एक अच्छा उबाल भी आ चुका है और मैंने इसको दो मिनट के लिए जो है पका लिया।
तो इसके बाद हमने जो तिल और मखाना पीस कर रखे हुए थे ना, वो इसमें डाल देंगे। अब हमने गैस का फ्लेम है जो लो ही रखना है, लो फ्लेम पे ही हम इसको पकाएंगे और आपने इसको ऐसे लगातार चलाते रहना है। हाँ, ये देखिए बिल्कुल आपको ना ऐसे जैसे जैसे आप इसको पकाते जाओगे ना, आपको ऐसे लगेगा जैसे हम मावा की कोई मिठाई बना रहे हैं। आ, इतना स्मूथ सा इसका एक टेक्सचर आ जाता है। तो ये देखिए हमने इसको दूध में अच्छी तरह से मिला दिया है। अब मैं इसमें चार चम्मच डाल रही हूँ नारियल का बुरादा, डेसिकेटेड कोकोनट। आप इसकी जगह पे सूखा वाला जो नारियल है उसको कद्दूकस करके डाल सकते हैं। नारियल भी है जो सर्दियों के मौसम में बहुत अच्छा होता है। तो मिठाई को ये ना सिर्फ हमारी को टेस्ट को बढ़ाएगा बल्कि ये हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा है। तो अभी ये देखिए पहले से मिक्सचर हमारा गाढ़ा होना शुरू हो गया है। अब मैंने इसमें थोड़े से डाल दिए बारीक कटे हुए पिस्ता। ड्राई फ्रूट्स में आप चाहें तो इसमें बादाम भी डाल सकते हैं, काजू भी डाल सकते हैं। मैंने अभी इसमें सिर्फ पिस्ता ऐड किया है और हम इसको तब तक पकाते रहेंगे जब तक ये कढ़ाई को छोड़ना स्टार्ट नहीं कर देता। जैसे जैसे मिक्सचर थोड़ा गाढ़ा होता जाएगा ना। अब हम आज की ये वाली मिठाई है जो बिना घी के बना रहे हैं। अगर आप चाहते हैं इसमें घी डालना तो इस टाइम पे आप इसमें जो एक से दो चम्मच घी ऐड कर सकते हैं। हाँ, लेकिन मैं इसको बिना घी के बना रही हूँ तो मैंने इसमें घी बिल्कुल भी नहीं डाला। आ, ये हमने ना दो चम्मच जो तिल पहले रोस्ट करे थे उसमें से दो चम्मच तिल हमने बचा कर रख लिए थे, तो भुने हुए तिल मैंने इसमें डाल दिए हैं और इसको भी हम इसमें मिक्सचर में अच्छी तरह से मिला देंगे। तो ये देखिए जैसे जैसे हम इसको पकाते जा रहे हैं पहले से ये गाढ़ा होना शुरू हो गया ना, धीरे धीरे ये पैन को छोड़ना स्टार्ट कर देगा। और जब आप ये देखिए इस फॉर्म में आ जाए ना तो लास्ट में हम इसमें डालेंगे दस से पंद्रह किशमिश। हाँ, ये ऑप्शनल है, आपको टेस्ट अच्छा लगता है तो ज़रूर डालिएगा, अदरवाइज़ आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो ये देखिए मिठाई का मिक्सचर हमारा अच्छी तरह से पक चुका है, पहले से काफ़ी गाढ़ा भी हो गया। जब ये इस फॉर्म में आ जाए तो हमने गैस का फ्लेम कर देना बंद, ओवर कुक इसको बिल्कुल नहीं करना और इसको हम ढककर दो से तीन मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। हाँ, जब ये हल्का सा गर्म रह जाएगा ना, आपको लगे कि हम इसको हाथों से छू सकते हैं, तभी हम इसकी मिठाई बनाएंगे। तो ये देखिए दो से तीन मिनट के बाद ये इस तरह से हो जाएगा और अभी मैं इसको हाथों से छू रही हूँ, ये देखिए तो हल्का सा ये गर्म है। अब हम इसको एक दूसरी प्लेट में निकाल लेंगे। आप चाहें तो देखिए इसके ऐसे पेड़े बना सकते हैं। मैं इस तरह से इसका एक रोल बना रही हूँ। आपने इस तरह से हाथों में घुमाते हुए ना इसका एक रोल बना लेना है। बहुत ही ईजिली ये बन जाता है, बहुत ही सॉफ्ट ये वाली मिठाई है जो बनकर हमारी तैयार होगी। तो ये हमने रोल बना ली है। अब मैं इसमें थोड़े से डाल रही हूँ भुने हुए तिल और थोड़े से हम इसमें डालेंगे बारीक कटे हुए पिस्ता। इन सबको ना ऐसे प्लेट में ही हम अच्छी तरह से फैला देंगे। तो ये मैंने थोड़े से पिस्ता भी डाल दिए। अब हम रोल को है जो इसके ऊपर इस तरह से देखिए, इस तरह से आपने घुमाते हुए, जिससे जो तिल है और जो हमने पिस्ता डाले थे ना उसकी इसके ऊपर अच्छी तरह से कोटिंग हो जाएगी, बिल्कुल ये उसमें कवर हो जाएगा। तो लुक भी इसकी और प्यारी आएगी, खाने में तो टेस्ट और भी ज़्यादा इसका बढ़ ही जाएगा। तो ये देखिए हमने अच्छी तरह से इसको ऊपर जो तिल और पिस्ता भी लगा दिए हैं। अब आपने कोई भी एक फॉयल पेपर ले लेना या बटर पेपर ले लेना, उसमें इसको अच्छी तरह से कवर कर देना।
तो ये हमने फॉइल पेपर ले लिया और उसमें हम इसको ऐसे अच्छी तरह से कवर करके फ्रिज में है जो इसको 15 से 20 मिनट के लिए सेट होने के लिए रख देंगे। अगर आप पेड़े बनाते हैं ना फिर तो आप इसके साथ के साथ पेड़े बना सकते हैं और अगर आप इस तरह से इसको बनाना चाहते हैं तो फिर आप इसको फ्रिज में सेट होने के लिए थोड़ी देर के लिए रख दीजिए। तो अभी हमने इसको फ्रिज में है जो ऐसे ही रख देना है और ये मैंने इसको है जो अभी फ्रिज में 15 से 20 मिनट के बाद बाहर निकाल लिया और देखते हैं हमारी मिठाई कैसी बनकर तैयार हुई है। तो मिठाई हमारी है जो अच्छी तरह से सेट हो गई है, थोड़ा सा इसका पीस ऐसे कट करके ना इसको क्लीन कर देते हैं और देखकर ही आपको पता चल रहा होगा बहुत ही सॉफ्ट ये वाली मिठाई है जो बनकर तैयार हुई है। तो ये हमने एक पीस कट कर लिया, इसी तरह से बाकी सारे पीस हैं जो इसके वो भी कट कर लेंगे।
तो अभी ना मैं आपको इस मिठाई का जो एक पीस तोड़कर भी दिखा देती हूँ, आपको इसका टेक्सचर पता चल जाएगा। बहुत ही सॉफ्ट और बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाली ये वाली हमारी जो मिठाई है बनकर तैयार हुई है। बनाना इसको बहुत आसान है और इस मिठाई को आप आराम से जो 10 से 15 दिन के लिए स्टोर कर कर सकते हैं। तो I hope आपको आज की ये दोनों रेसिपीज़ अच्छी लगी होंगी। अच्छी लगी तो इन्हें लाइक ज़रूर कीजिएगा।